नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इंडस्ट्रियल ब्लॉग के एक नए और बेहतरीन वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे SUGAR PROCESS की। किसकी बात करेंगे दोस्तों? आज हम बात करेंगे SUGAR PROCESS की। सबसे पहली चीज़ तो आप ये जान लीजिए कि SUGAR PROCESS हम क्यों समझने जा रहे हैं, आखिर इसकी नीड क्यों पड़ी कि SUGAR PROCESS हमें समझना पड़ा। तो मैं, मेरा जो भी एक्सपीरियंस है शुगर प्लांट का, उसमें जो मैंने एक्सपीरियंस लिया है मैं आज उसको थोड़ा सा डिस्कस करूंगा, फिर हम टॉपिक पे चलेंगे। इसको समझना आपके लिए भी ज़रूरी है, इसलिए मैं इसको डिस्कस करूंगा। डिपार्टमेंट की बात करें तो इसमें बहुत सारे डिपार्टमेंट हैं जो आपसे रिलेटेड है। मैं उन दो डिपार्टमेंट्स के बारे में आज हम बात करेंगे। पहला होता है इंजीनियरिंग और दूसरा होता है प्रोसेस। प्रोसेस कह लो या कह लो मैन्युफैक्चरिंग। किसे कह लो? मैन्युफैक्चरिंग। अब इस मैन्युफैक्चरिंग डिपार्टमेंट का ही पूरा सेक्शन होता है। इंजीनियरिंग का काम ये होता है कि जो sugar cane, raw sugar, sugar cane आता है उसका जूस प्रोवाइड करके मैन्युफैक्चरिंग को दे देना। तो इस ड्यूरेशन में शुगर केन से हम दो प्रोसेस को समझेंगे, दो स्टेप्स में समझेंगे। पहला स्टेप जो होगा वो होगा शुगर केन से जूस तक का फ्लो कैसे बनता है, जूस कैसे बनता है। दूसरा हम समझेंगे जूस से किस तरीके से शुगर बनता है। इन दो चीज़ों के बारे में हम जानेंगे और कोशिश करेंगे कि सबको हम फ्लो चार्ट के माध्यम से समझने की कोशिश करें। इसलिए ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होने वाली है। एक और सबसे ज़रूरी बात, यहाँ पर एक नीचे लाल बटन दिख रहा होगा, कृपया इसे सब्सक्राइब कर लें और हम इसी तरीके के इंटरेस्टिंग वीडियोस लेकर के आते रहेंगे जो कि कहीं आपको नहीं मिलेगा। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं शुगर केन से शुगर जूस तक के फ्लो को। अगर हम किसी भी प्लांट की बात करें तो शुगर केन के प्लांट की बात करें तो उसमें सबसे ज़्यादा होता है कि जो किसान होता है वो गन्ने को काटता है और काटने के पश्चात वो क्या करता है कि उसे ले आ करके उसकी छिलाई करता है, साफ सफाई करता है, क्लीनिंग करता है कह लीजिए, और वो ला करके sugarmill प्लांट को दे देता है। किसे दे देता है? sugarmill प्लांट को। आप इतना तो समझते ही होंगे इसमें क्या वीडियो दिखाना, क्या चीज़ें समझाना। अगर आप एक इंजीनियर हैं तो इतना समझते होंगे। अब मैं प्रोसेस की बात करता हूँ तो सबसे पहले हमारा जो आता है वो आता है ऑक्सिलरी कटर। क्या आता है? Auxiliary cutter. इससे पहले आप ये समझ लीजिए कि ये एक केन कैरियर होता है जिसमें केन अनलोडर के थ्रू गन्ने गिराए जाते हैं और वो गन्ना आगे बढ़ता चला जाता है। ये चीज़ तो आप समझ ही रहे होंगे। तो चलिए अब ऑक्सिलरी कटर के बाद क्या होता है, आता है चॉपर। चॉपर। इसके बाद आता है हेड ऑन कटर।
और फिर इसके बाद आता है लेवलर, और फिर आता है सबसे इम्पोर्टेंट फाइबराइजर। अब फाइबराइजर के बाद ही हमारा शुरू होता है मिलिंग सेक्शन, जूस का प्रोसेस। तो चलिए अब इसको हम एक फ्लो, ये तो हम समझ लिए एक फ्लो डायग्राम था जिसको हमने आपको बताया, तो मैं इसे एक अच्छे तरीके से ढंग से बना देता हूँ कि हमने क्या सीखा। तो सबसे पहले हम गन्ने को केन कैरियर में उतारते हैं। केन कैरियर के बाद ये जाता है ऑक्सिलरी कटर को, प्रारंभिक कटर जो सबसे पहले उसको काटता है। उसके बाद हम आते हैं चॉपर पर। चॉपर के बाद ये देता है हेड ऑन कटर को, और फिर ये देता है लेबलर, फाइबराइजर, और फिर हमारा शुरू होता है मिलिंग सेक्शन। ये तो आप समझ ही गए होंगे। अब हम आगे बात कर लेते हैं इसके डीसीएस ऑपरेशन की। तो डीसीएस ऑपरेशन किस तरीके से काम करता है और क्या होता है वो मैं इस वीडियो में आपको दिखा दे रहा हूँ। ठीक है दोस्तों, ये एक डीसीएस ऑपरेशन है जिसमें मैं आपको मिलिंग सेक्शन के आगे के हिस्से के बारे में बात करता हूँ, जिसमें एलसीसी, एसीसी, एफसीसी, आईआरसी सारी चीज़ों के बारे में दिखाया गया है। मैं फ्लो डायग्राम में जो क्रशिंग का पॉइंट दिखाया वो यही सेक्शन है जहाँ पर क्रशिंग की जाती है। इसमें गन्ने को छोटे-छोटे टुकड़े में किया जाता है, छोटे-छोटे टुकड़े से उसको लेवलर मतलब उसको बराबर हिस्से में बांटा जाता है और फिर उस लेवलर के बाद फाइबराइजर में आता है। फाइबराइजर जैसा कि नाम से ही आप समझ रहे हैं कि फाइबराइजर का मतलब उसे छोटे-छोटे महीन रेशों में बदल देना, मोटे गन्ने को एक हमने डीसीएस ऑपरेशन वाली वीडियो में जो देखा, अब हम उसको खूब अच्छे तरीके से और बढ़िया ढंग से हम इसको इस फ्लो के माध्यम से देखेंगे। इस फ्लो का क्रेडिट जो जाता है वो जाता है स्क्यूडन को, जिसके द्वारा हमने ये फ्लो डायग्राम पिकअप किया है। और इस फ्लो डायग्राम में हम अगर आपको क्लियरली समझाना चाहें कि क्या क्या कैसे कैसे है, तो अब हम इसकी पूरी डिटेल्ड वीडियो इसमें देख रहे हैं। तो अब हम बात कर लेते हैं इसमें सबसे पहले ये, एक सेकंड दोस्तों, हाँ, ये जो हिस्सा है ये है शुगर का। किसका है दोस्तों? ये हिस्सा है शुगर का। ये शुगर केन हो गया, इसको ब्लैक कर लेते हैं तो ज़्यादा सही रहेगा। एक मिनट दोस्तों, हाँ, ये वाला जो हिस्सा है ये हमारा पूरा शुगर केन का है। मतलब यहाँ पर गन्ना आता है, कटिंग होती है। कटिंग होने के बाद ये जो कटिंग का हिस्सा है, कटिंग होने के बाद यहाँ पर प्लांट का प्रोडक्शन, मशीनरी, फ्यूल, ये सारी चीज़ें जो हैं, ये इतना सेक्शन किसान का समझ लेते हैं हम, जो किसान गन्ने को उगाता है। अब इसके बाद जो मेन प्रोसेस आता है वो वेट कराता है, जिसके द्वारा उसको वेट के थ्रू इसको पैसा मिलता है और फिर सैंपल दे कलेक्ट करा के वो दे देता है स्टोर को। अब ये जो यहाँ स्टोरेज से लेकर के इसके बीच में बहुत सारे प्रोसेस होते हैं। कौन सी प्रोसेस होती है? वो होती है केन अनलोडिंग की। किसकी प्रोसेस होती है दोस्तों? केन अनलोडिंग की। और इसी केन अनलोडिंग के ड्यूरेशन में हम केन कैरियर की बात करते हैं, जिसमें केन कैरियर में गन्ना गिरता है और इसके बाद आता है क्रशिंग शेड्यूल पे। अब क्रशिंग शेड्यूल में क्या होता है, खूब ध्यान से समझिएगा। ये जो एक शब्द में इन्होंने क्रशिंग शेड्यूल का नाम दिया है, वो क्रशिंग शेड्यूल में चॉपर हेड ऑन कटर से लेकर के फाइबराइजर तक की बातें हम इसी में कर लेते हैं क्रशिंग शेड्यूल में, ठीक है ना। अब इसके बाद मिलिंग सेक्शन आता है। मिलिंग सेक्शन में हमने यहाँ पर तीन मिल दिखाया है और आपके यहाँ पर बहुत सारी मिल हो सकती हैं, उसकी अलग चीज़ें हैं। और फिर इसके बाद हमारा आता है बगास, और जो बगास बचता है वो सीधा चला जाता है हमारे बॉयलर सेक्शन को, जहाँ पर हम पावर स्टेशन पावर बना लेते हैं। अब इसके बाद क्या होता है, इसके बाद हमारा जो सेक्शन है क्लेरिफायर का। क्लेरिफायर में इस जूस की क्लीनिंग होती है, एक तरीके से हम कह सकते हैं इस प्रोसेस में क्लीनिंग होती है, उसमें लाइम मिलाया जाता है। लाइम मिलाने के बाद फिर इवोपरेशन में चला जाता है। अब इस ड्यूरेशन में क्या होता है कि इसी जूस को हम आगे बढ़ा करके क्रिस्टलाइजेशन में भेज देते हैं। अब अगर हमें डिस्टिलेशन करना है तो इधर से फर्मेंटेशन और डिस्टिलेशन का प्रोसेस चला जाता है, जहाँ पर एथेनॉल वगैरह बनाया जाता है, लेकिन इधर फिर क्रिस्टलाइजर के बाद रॉ शुगर बन जाता है। इसे हम और अच्छे से समझें तो किस तरीके से समझ सकते हैं वो हम इसमें दिखाएंगे कैसे बनता है, देख लीजिए दोस्तों, थोड़ा ध्यान से समझिएगा। इसमें हमने शुगर केन लिया हुआ है। शुगर केन लेने के बाद हम इस वीडियो में आपको दिखा रहे हैं कि ये मिलिंग स्टेशन हो गया। मिलिंग स्टेशन पे मिल का जूस बना और इसी मिलिंग स्टेशन पर हम इम्बिबिशन वाटर मिलाते हैं। ये क्या होता है? ये होता है इम्बिबिशन वाटर, जिसकी जो जूस की और इम्बिबिशन वाटर की परसेंटेज होती है वो 22.7% होती है। अब इसके बाद जो हमारा बगास होता है वो चला जाता है पावर स्टेशन को। इसमें हम मान के चलते हैं कि 0.017% का लॉस हो रहा है। रॉ जूस हमें कितना मिला टोटल, इतने लॉस के बाद हमें और सारे प्रोसेस के बाद हमें जो रॉ जूस मिला वो मिला 93.4%। ठीक है ना दोस्तों। अब आगे बढ़ते हैं। आगे देखिए, इसी ड्यूरेशन में प्योरिफिकेशन एंड क्लेरिफिकेशन स्टेशन होता है। ये जो प्योरिफिकेशन एंड क्लेरिफिकेशन स्टेशन है, इसी में जूस की प्योरीफाई की जाती है और उसको क्लियर किया जाता है, साफ किया जाता है इस सेक्शन में। अब हम आगे बढ़ें तो इसी में हम केमिकल भी मिलाते हैं।
इसी ड्यूरेशन में हम केमिकलाइजेशन भी करते हैं। अब जब यहाँ पर क्लियर हो जाता है तो उसके बाद एक एक स्टेप और इसमें ऐड हुआ होता है मड और फिल्टर केक, मड बेल्ट जिसको आप कहते हैं, ये यहाँ से जो गंदगी होती है उसकी वो बाहर निकल जाती है और इसे हम फर्टिलाइजर के तौर पर यूज करते हैं। किसमें? फर्टिलाइजर में। इसको आगे भी हम बात करेंगे। इसे हम फर्टिलाइजर के तौर पर यूज करते हैं और लॉसेस 0.44% होता है। अब जब उससे गंदगी निकल गई, मड निकल गया, तो जूस हल्का हो गया। लाइट जूस जो मिला वो मिला 89.9%। अब इसे हम भेज देंगे इवोपरेशन सिस्टम। इवोपरेशन स्टेशन पे क्या होगा कि इसको हम इवोपरेट करेंगे। इवोपरेटेड वाटर भी इसमें निकल जाता है 72%। उसके बाद कंसंट्रेटेड जूस जो होता है वो 34.4% होता है। फिर इसको हम क्रिस्टलाइज कर देते हैं जैसा कि आपको बताया, और सेंट्रीफ्यूगल मशीन के थ्रू हम अपना शुगर 6 टू 10% निकाल लेते हैं। अब ये 6 टू 10% क्या होता है इसके बारे में भी हम खूब अच्छे से समझ लेते हैं। यही राज है मैन्युफैक्चरिंग का, 6 टू 10% का, जो सारे शुगर प्लांट वाले मार करते रहते हैं। देखिए ये जो 6 टू 10% निकला ये होती है शुगर रिकवरी। दोस्तों अब आपको समझ में आ रहा होगा कि शुगर रिकवरी क्या होती है। ये होती है हमारी शुगर रिकवरी। अब इस 6 टू 10% की शुगर रिकवरी कहीं कहीं किसी किसी प्लांट में 11 तक चली जाती है, 11.5 तक चली जाती है। ये उस प्लांट के ऊपर निर्भर करता है कि वो किस तरीके से अपना जूस मिलिंग वगैरह करते हैं। ये रिकवरी होती है। ये रिकवरी मौसम पर, गन्ने की क्वालिटी पर और बहुत सारे फैक्टर्स पर निर्भर करता है। इसे और प्रोसेस से हम समझें तो मिल स्टेशन पर जूस बना, जूस की हीटिंग हुई और ये 70 डिग्री तक हमने इसको हीट किया। यहीं पर हम इसे रॉ जूस कहते हैं और फिर डिफिशिएशन कर देते हैं और इसकी जो पीएच वैल्यू आ जाती है वो 7.1 आ जाती है। और फिर डिफिकेटेड जूस हीटिंग जो होता है one point three, one nought three degree centigrade, और ये 103 डिग्री सेंटीग्रेड जो होता है ये सल्फाइटर होता है दोस्तों, सल्फाइटर यही होता है सल्फाइटर। उसके बाद जूस क्लेरिफिकेशन होता है और जूस क्लेरिफिकेशन में ही हमारा क्लियर जूस पंप यूज किया जाता है। क्या यूज किया जाता है? Clear juice pump. फिर इवोपरेशन होता है, क्रिस्टलाइजेशन होता है और फिर क्रिस्टलाइजेशन और फिर क्रिस्टलाइजेशन के बाद सेंट्रीफ्यूगल और रॉ शुगर हमारा सामने मिल जाता है। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों कि ये वीडियो आपको थोड़ी ही सही लेकिन समझ में आई होगी कि किस प्रोसेस से क्या होता है। आगे की वीडियो ऐसी ही इंफॉर्मेटिव रहेगी जिसमें हम बात करेंगे किस तरीके से फिजिकल ओवरव्यू हम दिखाएंगे आपको, कैसे शुगर बनता है और उसके क्या-क्या प्लांट्स में क्या-क्या मेन फैक्टर्स होते हैं। आप लोगों ने बहुत सारे पॉइंट्स पर कवर करने के लिए कमेंट किया है, मैं एक एक करके उसको कवर करूंगा, लेकिन आपके लिए एक बहुत ही अच्छी खबर है, बहुत ही अच्छी। मैं काम कर रहा हूं बीएफडी पर।
अब हम बात करेंगे कि बीएफडी पर पैरामीटर सेटिंग कैसे हम आपको समझाएं, किस तरीके से बताएं कि पैरामीटर सेटिंग आपको अच्छे से आ जाए, बीएफडी की टाइप्स कौन सी होती हैं, कैसे यूज की जाती हैं, इन सब चीज़ों के बारे में हम एक बीएफडी की डिटेल्ड ओवरव्यू वीडियो बनाने जा रहे हैं। आप इस चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और नोटिफिकेशन बेल जरूर ऑन करिए, जिससे आपको नेक्स्ट वीडियो जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बीएफडी है उस पर मिल सके। Thanks for watching this one. मिलते हैं फिर किसी नए और बेहतरीन वीडियो में।